Hello and welcome to Study Forum. आज हम लोग कवर करने वाले हैं टाइप्स ऑफ Inflation, जो कि Inflation चैप्टर की सीरीज़ में तीसरा पार्ट है। इससे पहले हमने दो पार्ट कवर किए हैं Inflation की सीरीज़ में, जिसमें से पहले पार्ट के अंदर Inflation का मीनिंग, डेफिनेशन और Characteristics कवर किया था और दूसरे पार्ट के अंदर कॉजेज ऑफ Inflation कवर किया था, जिनकी लिंक अभी फ्लैश कर रही होगी, तो पहले वो दो वीडियो देख लीजिएगा। So let us start with the types of Inflation. Inflation के बहुत सारे टाइप्स हैं जिनको अलग-अलग व्यू पॉइंट के हिसाब से क्लासीफाई किया जाता है। जैसे कि कवरेज और स्कोप के हिसाब से अगर Inflation की टाइप्स देखने जाएं तो एक होता है कॉम्प्रिहेंसिव Inflation, जिसका दूसरा नाम है इकोनॉमिक वाइड Inflation, और दूसरा जो टाइप है उसको कहा जाता है स्पोरेडिक Inflation. उसके अलावा दूसरे जो क्लासिफिकेशन है, जैसे कि गवर्नमेंट का रिएक्शन और कंट्रोल है कि नहीं है, उसके हिसाब से अगर देखने जाएं तो होता है ओपन Inflation और दूसरा टाइप है सप्रेस्ड Inflation. वैसे ही अलग-अलग रीजंस की वजह से जो Inflation अराइज होते हैं उनके अलग-अलग टाइप्स है, और प्राइस राइज का जो परसेंटेज है उसके व्यू पॉइंट के हिसाब से अलग-अलग टाइप है। ये सारे ही टाइप्स जो अभी टेबल डिस्प्ले हो रहा है उसके अंदर एक के बाद एक स्टेट आउट किए गए हैं, लेकिन हम उन सभी में से जो main main types of Inflation है वही कवर करेंगे। राइजिंग प्राइसेस और रेट ऑफ Inflation के हिसाब से जो Inflation के टाइप है वो ज़्यादातर सीबीएसई कोर्स के अंदर कवर होते हैं, जबकि डिफरेंट कॉजेज़ के हिसाब से जो Inflation अराइज होता है वो GSEB Gujarat state board के अंदर कवर होते हैं। तो पहले रेट ऑफ Inflation के हिसाब से जो Inflation के टाइप्स है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। उसमें ज़्यादातर चार टाइप्स ऑफ Inflation डिस्कशन में आते हैं। उसमें से पहला है क्रीपिंग, माइल्ड और लो Inflation. जब प्राइस राइज का परसेंटेज हर साल थ्री परसेंट तक बढ़ता हो तो उसको क्रीपिंग, माइल्ड और लो Inflation कहा जाता है। अगर प्राइस राइज का परसेंटेज हर साल थ्री परसेंट से ज़्यादा दस परसेंट से कम हो तो उसको वॉकिंग, वॉकिंग Inflation कहा जाता है। अगर दस परसेंट से ज़्यादा हो तो उसको गैलोपिंग Inflation कहा जाता है। और अगर प्राइस राइज पर मंथ फिफ्टी परसेंट के हिसाब से बढ़ता हो तो उसको हाइपर Inflation कहा जाता है। कॉजेज़ के हिसाब से देखने जाएं तो जब डिमांड बढ़ने की वजह से चीज़ों का भाव बढ़ता है, मतलब जब प्राइस राइज होता है तो उसको डिमांड पुल Inflation कहा जाता है। जब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाने की वजह से सप्लाई के अंदर डिक्रीज होने की वजह से Inflation क्रिएट होता है तो उसको कॉस्ट पुश Inflation या सप्लाई शॉक Inflation कहा जाता है। उसके अलावा कभी-कभी प्राइस राइज होता है मार्केट के अंदर, but government via rules subsidies उस प्राइस राइज को कंट्रोल में रखती है, Inflation को कंट्रोल में रखती है, तो ऐसे टाइम पर सप्रेस्ड Inflation है ऐसा कहा जाता है।
जब गवर्नमेंट का कोई कंट्रोल नहीं होता मार्केट पर और उस सिचुएशन के अंदर प्राइस राइज होता है तो उसको ओपन Inflation कहा जाता है। उसके अलावा ऑलमोस्ट हर एक कमोडिटी की जो प्राइस है पूरी इकोनॉमी में जब बढ़ती है तो उसको कॉम्प्रहेंसिव Inflation कहा जाता है। और किन्हीं किन्हीं चीज़ों की प्राइस किन्हीं किन्हीं एरिया के अंदर ही जब बढ़ती है तो उसको स्पोरेडिक Inflation कहा जाता है। इनके अलावा चार्ट के अंदर और भी बहुत सारे टाइप डिस्प्ले हो रहे हैं, उनमें से जो इम्पोर्टेंट है और ज़्यादातर जो डिस्कशन में आते हैं उनके बारे में डिस्कस किया है। होप आपको ये काम लगे। आपके व्यूज़ और ओपिनियंस प्लीज़ कमेंट करके हमारे साथ शेयर कीजिए। चैनल को अगर Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन ऑन कीजिए। THANK YOU.